ठीक है जी। अ, इस पार्ट के अंदर, लेक्चर के इस पार्ट के अंदर हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से डिफरेंट किस्म के कंटेंट्स को लिखा जाता है और उनके स्ट्रक्चर्स क्या है। ठीक है, से फॉर एग्जांपल आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा कि एक छोटे टाइप का कंटेंट होता है और एक बड़ी टाइप का कंटेंट होता है। एक होता है रिजल्ट्स बेस्ड और एक होता है लिटरेचर बेस्ड। अगर किसी को नहीं पता तो आज इस लेक्चर में आपको वो सारी चीज़ें पता लगने वाली हैं। और अगर आपके पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन हो जो मैं स्किप कर जाऊँ तो प्लीज़ मुझे चैट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो सभी के सामने लाना ज़रूरी है। और अब मैं मूव करने वाला हूँ अपने राइटिंग टैब के ऊपर, ताकि हम, वो कहते हैं ना, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन हल्का हल्का चेंज होता रहे तो जो नींद जिनको आती है वो थोड़ी सी उड़ जाती है। So I am going to change this. मेरी लिखाई इतनी कोई खूबसूरत नहीं है, बर्दाश्त कीजिएगा जैसी भी है, लेकिन मैं साथ साथ बोलता रहूँगा तो आपको समझ आ जाएगी। हमारे पास कंटेंट की टाइप होती है, कंटेंट टाइप्स, यानी कि हमने अपना मैसेज अक्रॉस द वर्ल्ड लेके जाना है। ठीक है, तो हम किस फॉर्म में लेके जाते हैं? एक राइटिंग की फॉर्म में, यानी कि राइट अप हम किसी चीज़ का करते हैं और उस फॉर्म में हम कंटेंट को आगे लेके जाते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ शॉर्ट कंटेंट की। ठीक है, शॉर्ट कंटेंट के अंदर कौन-कौन सी चीजें इन्वॉल्व हैं? आपका सबसे पहली चीज Science मैसेजेस ऑन ट्विटर, यानी कि ट्वीट्स जो लोग करते हैं अपने पूरे के पूरी रिसर्च को ट्विटर की जो लिमिट होती है उसके अंदर रखते हुए, वो भी एक शॉर्ट कम्युनिकेशन की फॉर्म है। सेकंड, आपकी क्या, आप किसी बंदे को ईमेल लिखते हैं, आप कहते हैं कि मैं आपके रिसर्च प्रोजेक्ट से बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुआ हूँ या हुई हूँ and I want to conduct a kind of research project with you. तो आप ऐसा थोड़ी ना करते हैं कि आप बताएं कि आपके सोलह पेपर हैं, सोलह के सोलह पेपर की समरी दे दें, आप ऐसा नहीं करते। आप सभी को समराइज करके कंसाइज वे में एक पैराग्राफ में लिखते हैं। तो ईमेल्स जो हैं वो भी हमारी एक शॉर्ट कंटेंट की फॉर्म है, राइट। फिर तीसरी शॉर्ट कंटेंट की फॉर्म है स्मॉल या शॉर्ट ब्लॉग्स, आपके छोटे-छोटे ब्लॉग्स। ब्लॉग्स क्या होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि आप ब्लॉगिंग साइट्स पे जाएं वहां पे ब्लॉग्स लिखना स्टार्ट कर दें। You can write these blogs on LinkedIn. आप यही चीज अपनी फेसबुक पोस्ट में भी डाल सकते हैं if you want to share with your community, ठीक है। और यही चीज आप डिफरेंट अदर प्लेटफॉर्म्स पे भी डाल सकते हैं। अगर आपकी अपनी वेबसाइट बनी है it's fine, you can write down over there as well. तो ये तीन मेजर किस्में जो हैं, science messages during with Twitter और सम अदर प्लेटफॉर्म्स एज वेल, और ईमेल्स एंड ब्लॉग्स, ये आपको एक किस्म का, अ, आपके मैसेज को across the board, across the world आपका भेजने में हेल्प करते हैं। एक और टाइप है जिसको हम बेसिकली, अ, इसको अगर हम बोलें तो वेट अ मिनट, हाँ, प्रेस रिलीज। आप प्रेस रिलीज जो है अपने साइंटिफिक आर्टिकल की अगर आप खुद बना के, बाय द वे आप में से कभी किसी ने ट्राई किया है कि साइंटिफिक आर्टिकल की प्रेस रिलीज बनाएं Urdu के अंदर और किसी अखबार को भेजी हो कभी? ट्राई करके देखिएगा, भा-, भागों भाग वो लेंगे, क्योंकि इंटरनेशनल जर्नल्स की पब्लिकेशंस होती हैं, ठीक है। आप वो प्रेस रिलीज बना के डिफरेंट जुबानों के अंदर शाया कर सकते हैं। अगर आपको फॉर एग्जांपल, अ, कोई ऐसी अखबार है जो Urdu के अंदर, वहां पे आपने करना है उसमें करें, डॉन की इंग्लिश की है उसको भेजें, ट्राई करने में कुछ नहीं जाता। एक दफा वो आपकी प्रेस रिलीज किसी एक न्यूज़पेपर में पब्लिश होगी, वो आपकी सीवी में अटैच हो सकती है। सेकेंडली, वहां पे नहीं होती, these press release can also go towards university websites. और इसका बेनिफिट इतना है, मैं अभी आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आपको समझ आ जाएगी। रिसेंटली मेरा एक मेटा एनालिसिस था पब्लिश हुआ, और यूनिवर्सिटी ने खुद रिक्वेस्ट की, मैंने नहीं की थी क्योंकि उसके ट्वीट्स इतने ज़्यादा हुए तो लोगों का इंटरेस्ट उसमें बढ़ना स्टार्ट हुआ। दे सेड कि हम इसकी प्रेस रिलीज लिखना चाहते हैं। मैंने कहा ठीक है, उनके साथ मेरी मीटिंग्स हुई, प्रेस रिलीज उन्होंने लिखी, but I gave them information के क्या लिखना है। उसके बाद यहाँ पे जर्मनी का एक टीवी है, उन्होंने राब्ता किया कि आपकी ये प्रेस रिलीज हुई है इस पेपर की, we want to interview you, German TV ने, ठीक है। So these happen, these thing happens. अगर आप बाहर बैठे हैं ना कहीं पे, ये, ये काम जरूर करें। पेपर सारे एक साइड पे रह जाने हैं, ये चीजें आपके साथ लगी रहनी है। कभी भी आप प्रोजेक्ट प्रोफाइल में लिखते हैं या कहीं पे भी लिखते हैं, इट विल हेल्प यू। तो प्रेस रिलीज बहुत जरूरी चीज है, कहीं पे नहीं तो कम से कम इसको लिख के अपने पास सेव जरूर रखें, ठीक है, बायोग्राफी के लिए जरूरी हो जाती है। देन चलते हैं हम लॉन्ग टाइप की तरफ। लॉन्ग कम्युनिकेशन के अंदर सबसे पहली चीज आपका रिव्यू आर्टिकल या आपका रिसर्च आर्टिकल, ठीक है। इसके अलावा एक शॉर्ट कम्युनिकेशन भी होती है, जो, जो बड़े साइंटिस्ट हैं वो लिखते हैं शॉर्ट कम्युनिकेशंस, ये आप जर्नल्स में सबमिट करवाते हैं। बट रिव्यू आर्टिकल और रिसर्च आर्टिकल, ये दो मेजर चीजें हैं जो Scientific Writing के अंदर देखी जाती हैं, ठीक है। अब एक और मैं बात आपको बता दूं, जो पिछली चीजें मैंने आपको बताई है ना, साइंटिफिक मैसेज, ये आप सोल रिस्पॉन्सिबल है, आपने लिख दिया और पब्लिश हो गया। Nobody is going to take care of that कि ये जी आप पहले हमें चेक करवाएं फिर आपने पब्लिश करना है, so on and so forth. Email में आप सोल रिस्पॉन्सिबल हैं। ब्लॉग अगर आप अपनी लिंक्डइन के प्रोफाइल या फेसबुक पे लिख रहे हैं, आप सोल रिस्पॉन्सिबल हैं। अगर किसी की वेबसाइट पे लिख रहे हैं, they will go through a peer review process, कि वो रिव्यू करेंगे, चेक करेंगे कैसा लिखा हुआ है, and they will highlight some mistakes, some suggestion वो आपको देंगे, फिर आप आगे चलेंगे। प्रेस रिलीज आपको पता है ये सबसे ज्यादा इसमें रिव्यू प्रोसीजर होता है। रिव्यू का मतलब है कि लोग आपकी गलतियां निकालते हैं।
ठीक है। अब रही बात review आर्टिकल एंड रिसर्च आर्टिकल की, ये जिस भी जर्नल में जाता है इसको लिखने के बाद पब्लिश होने के लिए तीन से चार माह मिनिमम, और मोस्टली अगर बड़े जर्नल्स हैं तो बारह से अठारह माह भी लग जाते हैं नेचर या बड़े जर्नल्स के अंदर, ठीक है। एम डी पी आई या डिफरेंट किस्म के जर्नल्स जो हैं उनमें एक माह में दो माह में भी पब्लिश हो जाते हैं आर्टिकल। ये लिखने के बाद का टाइम है। बाकी जो ऊपर वाली मैंने बताई है ये क्विक हैं सारी की सारी, दस सेकंड, बीस सेकंड, तीस सेकंड, चालीस मिनट, पचास मिनट, एक घंटा, दो घंटे, तीन महीने, उससे नीचे नीचे रहता है काम। खासतौर पे प्रेस रिलीज को ज्यादा टाइम इस वजह से लगता है कि लोग उसको बार बार पढ़ते हैं और उसका एक क्रेडिबिलिटी चेक करते हैं कि जिस लैब से ये रिजल्ट आए क्या वो क्रेडिबल है कि नहीं। ओके, सो इसका मतलब ये हुआ कि ये तो जो दो चीजें हैं, ये जितना इस पे रिव्यू का प्रोसीजर लगता है, यानी कि आप पेपर सबमिट करवाते हैं और डिफरेंट किस्म के लोगों से रिव्यू करते हैं, उतना ही इसका अच्छा होना भी जरूरी है, क्योंकि इसके साथ आपका नाम जाना है और ये पब्लिश होना है और ये आपकी साइंटिफिक प्रोफाइल में ऐड होनी है चीज, शॉर्ट कम्युनिकेशन एज वेल। लेकिन आज हम फोकस करेंगे ज्यादा रिव्यू एंड रिसर्च आर्टिकल पे। ब्लॉग और बाकी चीजें सिर्फ आपको मैं गो थ्रू दिलवाऊंगा एआई टूल्स के थ्रू कि कैसे आप लिख सकते हैं, but before that we are going towards review article and research article. अब पहली चीज तो हमने ये सीखनी है कि रिसर्च आर्टिकल क्या होता है और रिव्यू आर्टिकल क्या होता है। आप में से कितने लोगों को पता है रिसर्च वर्सेस रिव्यू आर्टिकल में क्या फर्क है? ऑब्वियसली काफी लोगों को पता होगा। मैं इसको जल्दी जल्दी गो थ्रू करूंगा ताकि आपको समझ आ जाए कि क्या है। जो आपका रिसर्च आर्टिकल होता है इसमें आपके प्राइमरी रिजल्ट्स होते हैं और आपने अपना डेटा के ऊपर रिसर्च की होती है, ठीक है। यहाँ पे रिव्यू आर्टिकल के अंदर आप लिटरेचर जो ऑलरेडी लोगों के पब्लिश आर्टिकल्स हैं उसको एनालाइज करके आप क्रिटिकली बताते हैं कि फलां बंदे ने ये किया, फलां ने ये किया, इसने गलत किया, उसने सही किया। मतलब एक मुंसिफ के तौर पे काम करते हैं आप लोगों के आर्टिकल्स के ऊपर। इसमें आपके भी हो सकते हैं लेकिन लोगों के ज्यादातर होते हैं। इसके अंदर आप लैब में या कहीं पे कोई काम करते हैं, उससे रिसर्च रिजल्ट बनाते हैं, रिसर्च रिजल्ट्स को एनालाइज करते हैं, एनालाइज करने के बाद अपनी आउटकम को पब्लिश करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपके क्रिटिकल एनालिसिस के बाद आउटकम पब्लिश होती है। सही हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि जो रिव्यू आर्टिकल है इसकी स्ट्रक्चर डिफरेंट होगी और इसकी डिफरेंट होगी रिसर्च आर्टिकल की, ठीक है। कैसे डिफरेंट होगी, अब इसकी स्ट्रक्चर के बारे में देखते हैं।
और यूजुअली आपको बता देता हूँ स्ट्रक्चर से भी पहले ये जो है इसके अंदर मतलब रिव्यू आर्टिकल की जो लिमिट है वो यूजुअली क्या होती है, तीन हजार से आठ हजार वर्ड्स, ठीक है, यूजुअली इतनी होती है, डिपेंड करता है आप किस जर्नल में सबमिट करवा रहे हैं, लेकिन जनरली ये होती है। और यहाँ पे भी आपकी तीन हजार से तकरीबन कोई सात हजार, पाँच हजार, छह हजार इतनी इतनी रहती है इसकी वर्ड लिमिट। तो वर्ड लिमिट आप अपने जर्नल की बेस पे देखते हैं। This is just an idea कि आपको कितना लंबा आर्टिकल लिखना होता है, ठीक है। ऑब्वियसली रिसर्च आर्टिकल्स थोड़े छोटे लिखे जाते हैं क्योंकि उसके पार्ट और स्ट्रक्चर डिफरेंट है। अब हम यहाँ पे चेक करते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी स्ट्रक्चर होती है रिव्यू वर्सेस रिसर्च आर्टिकल की, ठीक है। फिर हम बारी-बारी उनको देखेंगे कि किसको हम पहले लिखते हैं, किसको बाद में लिखते हैं। सबसे पहले होता है टाइटल, दोनों में सबसे पहले आता है जी टाइटल, ठीक है, दोनों में कॉमन है। फिर बाद में यहां पे भी एब्स्ट्रैक्ट आएगा, यहां पे भी एब्स्ट्रैक्ट आएगा, ठीक है। फिर आपके पास अगर हम रिसर्च आर्टिकल की बात करें तो यहां पे आएगा आपका इंट्रोडक्शन, फिर इसके बाद यहां पे आएंगे मेथड्स या मटेरियल एंड मेथड्स भी इन्हें बोला जाता है, मेथड्स। फिर आपके पास आएंगे रिजल्ट्स, एंड देन फिर आपके पास आएगी discussion, and at the end आपके पास आएंगे कंक्लूजन, और फिर आपके पास आता है रेफरेंसेस। ये इस तरीके से कोई स्ट्रक्चर इसकी बनती है। ऑब्वियसली मैं इस पे बात नहीं करने वाला कि एब्स्ट्रैक्ट में आप क्या लिखते हैं, इंट्रोडक्शन में आप क्या लिखते हैं और मेथड्स में क्या लिखते हैं, रिजल्ट्स में क्या लिखते हैं। ये इस पे ऊपर अगर हम डिस्कशन करने बैठेंगे तो पूरा दिन हम इस पे गुजार देंगे। So this is a kind of structure जो हम रिसर्च आर्टिकल्स की बनाते हैं, ठीक है। और अगर आप गूगल पे जाके लिखेंगे रिसर्च आर्टिकल्स कितनी किस्म के होते हैं और कौन-कौन से हैं, तो you will find a lot of other diagrams as well, जिनके अंदर सारी चीजें हमने लिखी होती हैं। इसके अंदर अगर देखा जाए तो टाइटल और एब्स्ट्रैक्ट के फौरन बाद आपके पास आता इंट्रोडक्शन ही है यहाँ पे भी, लेकिन इस इंट्रोडक्शन को बेसिकली आप डिवाइड करते हैं। फॉर एग्जांपल आप करते हैं कि रिसेंट डेवलपमेंट क्या है इसके फील्ड के अंदर, क्योंकि आप लिटरेचर को रिव्यू कर रहे हैं, आपके पास रिजल्ट्स नहीं है। आपका जो यहाँ पे डेटा है वो बेसिकली लोगों के पेपर है। मैं यहाँ पे लिटरली लिख रहा हूँ लोगों के पेपर्स, ठीक है। आप उनको एनालाइज कर रहे हैं तो आप बताएंगे ना एनालाइज करके सबसे रिसेंट कौन से हैं और रिसेंटली डेवलपमेंट क्या चीज में हुई है, कब स्टार्ट हुई, हिस्ट्री से लेके अब तक क्या-क्या हो रहा है इसके अंदर। इसके अंदर फिर अगली चीज होगी कि आप इन्हीं हेडिंग्स को फर्दर डिवाइड करेंगे बेस्ड ऑन योर टॉपिक।
मतलब अगर आपका टॉपिक है कि मैंने फॉर एग्जांपल सेमीकंडक्टर्स के ऊपर काम करना है, तो आप सेमीकंडक्टर की टाइप और टाइप के बाद फिर उसकी एनालॉजीज वगैरह लेके आगे चलेंगे। और ये टोटल बाकी हेडिंग्स डिपेंड करती हैं कि आपका टाइटल क्या है, कीवर्ड्स कौन से हैं और आपने किस तरीके से इनको मैनेज करना है। लेकिन आप यही करते हैं कि लोगों को पेपर को एनालाइज करके यहाँ पे उनको पूरे के पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पे मैनेज करते हैं। इसके पास जो डेटा होता है इसके अंदर आप ज़्यादातर टेबल्स लिखते हैं। आप टेबल्स में बताते हैं कि 2020 में ये वाला पेपर पब्लिश हुआ, 21 में ये हुआ, 22 में ये हुआ, 23 में ये हुआ, और उसकी फाइंडिंग्स बताते हैं। फिर ज़्यादातर आप एक फाइनल लेआउट की डायग्राम बताते हैं कि मेरे पास कौन-कौन सी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हैं। फिर इसकी एक फिगर ऐसी बनती है जिसके अंदर आप बता रहे होते हैं कि हमने इस पूरे पूरे इंट्रोडक्शन से लेके एंड तक हमने क्या-क्या इसमें काम सर अंजाम दिया। ये जो बाकी हेडिंग्स हैं ये पूरी की पूरी टॉपिक स्पेसिफिक होती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पे बात करें तो मेजर हेडिंग्स में होगा कि करंट चैलेंजेस कौन-कौन से हैं, किसने कौन-कौन से चैलेंज को अचीव कर लिया उस टॉपिक में, और फिर फ्यूचर आउटलुक क्या है कि क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है इसके अंदर, ठीक है। और फिर एट द एंड आप यहाँ पे भी एक समरी या कंक्लूजन लिखते हैं एंड देन आप रेफरेंसेस लिख देते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये जितनी भी हेडिंग्स हैं रिव्यू आर्टिकल्स की, ये टोटली टॉपिक डिपेंडेंट है, ठीक है। But in research article we have these headings: title, abstract, introduction, methods, result, discussion, conclusion and references. अब किस चीज को आपने पहले लिखना होता है, किस चीज को बाद में लिखना होता है, ये डिपेंड करता है टोटली आपकी स्टाइल के ऊपर। But most of the time जो फ्यूचर आउटलुक है ना वो यहाँ पे इसी के अंदर आप समा देते हैं डिस्कशन के अंदर एट द एंड, या आप कंक्लूजन के अंदर भी लिख सकते हैं। तो फ्यूचर आउटलुक इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे सबसे पहले आप स्टार्ट करते हैं किसी एक मेथड से। आपको याद होगा जब भी कोई रिसर्च की जाती है आप कोई मेथड परफॉर्म करते हैं, वो सारे साथ साथ लिखते जाएं, आप जब भी मेथड परफॉर्म करें लिखते जाएं उसे, ठीक है, और लोगों के रेफरेंस देते जाएं। फिर अगला काम आपका आता है रिजल्ट्स का। दूसरे नंबर पे आप रिजल्ट्स बनाएं, एनालाइज करें और उन्हें लिखें, ठीक है। दूसरा काम आप ये करते हैं। फिर तीसरा काम ये होता है कि आपके पास रिजल्ट से जो आउटपुट आई है, ठीक है, उसको डिस्कस करें, डिस्कशन में लिखते जाएं, ठीक है। तीसरे पॉइंट पे आप ये काम करें। जब आपके पास मेथड, रिजल्ट्स, डिस्कशन आ जाए, फिर आप वापस जाएं अपने इंट्रोडक्शन के ऊपर कि हमारे पास किस चीज से हमने स्टार्ट किया और कैसे हम सब कुछ परफॉर्म करके उसको बता रहे हैं, ठीक है। And then you can write down the conclusion.
नंबर फाइव पे, फिर आप रेफरेंसेस साथ साथ देते रहते हैं, ये साथ साथ चलता है आपका मेथड से onward. And at the end आप लिखते हैं एब्स्ट्रैक्ट को एंड पे, ठीक है। सो स्ट्रेटेजी डिफरेंट है, जाहिर बात है एब्स्ट्रैक्ट जो होता है वो आपके पूरे आर्टिकल की समरी होता है। So this is how you actually divide the workload. और बाय द वे टाइटल जो है ना, ये सब कुछ लिखा जाता है, फिर बाद में आप बनाएं तो फिर बेस्ट है। सबसे पहले सिर्फ की टर्म्स अपने लिख के रख लें कि मैंने किसके ऊपर टाइटल बनाना है। And there are few rules के टाइटल कैसा होना चाहिए और कैसा दिखना चाहिए, उसके ऊपर मैं अभी आपको एक स्लाइड दिखा दूंगा and then we will see कि आपके पास कौन सी चीज़ें आपने अवॉइड करनी है, कितनी चीज़ें रखनी है टाइटल के लिए and how it should look like. By the way आपका रिसर्च आर्टिकल, रिव्यू आर्टिकल कुछ ऐसा नजर आता है। इसका मतलब क्या है? अब मैं आपको एक थ्योरी समझाने लगा हूं, वो माइंड में रखिएगा। ये जो मेथड्स है ना, ये आप कभी भी एआई टूल से ना पूछें। Don't ask AI. यार एआई आपको, मतलब आप पूछ रहे हैं कि सरदर्द दूर करनी है, वो आपको बताने लग जाए कि सर्जरी करवा लो, इज इट एक्सेप्टेबल? नहीं। ठीक है, अगली बात, आपकी आंखों में खारिश है, ठीक है, आप एआई से पूछो मेरी आंखों में बहुत खारिश हो रही है, एआई आपको बोले ग्लासेस ले लो, एआई को अब क्या पता आपने मुंह नहीं धोया हुआ, समझ रहे हैं बात को? तो मेथड्स जो हैं वो बेसिकली आपके रिसर्च क्वेश्चन पे और आपके लैब वर्क पे या जो आप टास्क कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है। So you should read out different papers जिन्होंने पहले ये काम किया है, क्योंकि मेथड आप अपना तो बना नहीं रहे, लोगों के मेथड को यूज कर रहे हैं ना, तो वो आपने सबसे पहले मेथड्स खुद लिखने हैं। हाँ, आप रीफ्रेजिंग, पैराफ्रेजिंग कर सकते हैं, लेकिन एआई से नहीं पूछेंगे कभी भी मेथड मुझे दो, ठीक है, समझ आ गई बात की। अगली चीज, रिजल्ट्स आपके अपने हैं, मतलब आपने ग्राफ और एनालिसिस खुद किया हुआ है, तो एआई कैसे प्रिडिक्ट कर सकती है कि इस रिजल्ट का क्या मतलब है? You should write that one as well for yourself, और आपने खुद लिखने हैं। बाय द वे, पैराफ्रेजिंग और वर्ड चॉइस और बाकी सारा कुछ एआई हेल्प कर सकती है, लेकिन प्राइमरी इंफॉर्मेशन आपने देनी है, मेथड्स में भी और रिजल्ट्स में भी, ठीक है। डिस्कशन, डिस्कशन में बहुत ज्यादा आप हेल्प ले सकते हैं एआई से, लेकिन आई एम सेइंग सिर्फ हेल्प ले सकते हैं, उसके रिजल्ट को फाइनलाइज कभी नहीं मानना आपने एआई को, ठीक है। फिर आप इंट्रोडक्शन में आते हैं, यहां पे एआई का कमाल हुआ पड़ा है इस वक्त इंट्रोडक्शन के अंदर। अगर आप सिर्फ की टर्म्स दे देंगे और उसको बता देंगे मेरा मेथड ये था, रिजल्ट ये था, डिस्कशन मैंने ये की है, ये पूरे का पूरा इंट्रोडक्शन आपको विद इन फ्यू सेकंड्स लिख के दे दे।
ठीक है। एंड देन एब्स्ट्रैक्ट, भला चीज है एआई एब्स्ट्रैक्ट लिखने में। अगर आप ये सारा कुछ दे दें एआई को, एआई इसी के बेस पे आपको एब्स्ट्रैक्ट बना दे। आप सारा कुछ ना भी दें ना, आप सिर्फ मोटा मोटा बता दें कि मैंने ये रिसर्च की, इसका ये रिजल्ट आया, फलां फलां हमने मेथड यूज किए, हमारा कंक्लूजन ये कहता है, मुझे इसका एब्स्ट्रैक्ट बना दो। और साथ में आप कहेंगे ना कि ये it should not be more than 150 words, इसने कहना ओके ठीक है, जो हुक्म मेरे आका। अब यहाँ पे आका वाली बात पे एक मिसाल मैं आपको दूंगा, हंसना मना है यहाँ पे, लेकिन मिसाल सुन लीजिएगा। वो आपको पता है अलादीन का चिराग, मेथड्स और रिजल्ट्स को मद्देनजर रखिएगा। मैंने बोला यहाँ पे एआई यूज नहीं करनी, ठीक है। अलादीन का चिराग एक बंदे ने रगड़ा, बीच में से ना इतना मुन्ना सा जिन निकल आया, कहता जो हुक्म मेरे आका। वो कहता ऐसा करो यहाँ पे डेढ़ कनाल की एक कोठी खड़ी कर दे, वहां पे दो ट्रेलर ला के मुझे दो, और ना ऐसा करो वहां पे जाके ना तुम सौ देगें बना दो, मतलब बड़े बड़े काम के। कहना मेरे आका जिड्डा की मैं है, मेरे को दही दुही मंगा लो तुसी, मेरा साइज तो देखो। सो द थिंग इज कि एआई की जो कैपेबिलिटीज हैं उनसे वो काम लेना है आपने, उनको ये नहीं कहना कि आप सारे का सारा मेरा पेपर लिख दो, एआई मेरा पेपर लिख दो, उसने कहना आई मैं। सो कीप इन माइंड कि ये जो काम है आपने बताना है उसको specifically, and then AI will help you. AI का ये काम नहीं है कि आपको वो सारा पेपर लिख दे भाई। फिर अगर एआई सारे पेपर लिखे तो दुनिया में ऐसे ऐसे जीनियस बैठे हैं, वो खुद सोए होते हैं, एआई उनका काम कर रहे होते हैं, एआई बोट्स, तो पेपर वो ना लिखना स्टार्ट कर दें। समझ रहे हैं बात को? So you have to be careful about that. और इसी वजह से हर पार्ट के अंदर आपने सेपरेट एआई को यूज करना है, राइट जी? समझ आ गई बात की? कंक्लूजन जितना एआई बेस्ट लिखती है कोई भी नहीं लिख सकता। सो कंक्लूजन आप वहां पे लिख सकते हैं, फिर आप उसकी टोन चेंज कर सकते हैं, रेफरेंस आपने खुद मैनेज करने हैं, और एआई टूल्स ही हैं, पहले भी हम यूज कर रहे हैं, जिसका एंड नोट एक सॉफ्टवेयर है, मेरा फेवरेट है, आप इसको यूज करें, ये पैसों का मिलता है, लेकिन आपको फ्री में एक मैं वेबसाइट बताऊंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। और उसका मैं नाम यहाँ पे इस वजह से नहीं लेना चाहता क्योंकि पता नहीं होता वीडियो कहाँ कहाँ पे जानी है, तो कॉपीराइट स्ट्राइक्स आ जाती हैं। So we need to be careful about that. EndNote एक सॉफ्टवेयर है, एक है जोटेरो, लेकिन वो मेरा फेवरेट नहीं है, लेकिन अगर आपने यूज करना हो कर सकते हैं। मेंडले है एक, ये एआई सॉफ्टवेयर ही है ना, आपका पूरा डेटाबेस मैनेज करते हैं और उसके बाद आप क्लिक करते हैं तो रेफरेंस ऐड हो जाता है। So you don't need to learn के रेफरेंस कैसे ऐड करने हैं, you just need to learn how to use EndNote. और इसकी पूरी की पूरी एक वर्कशॉप हमने पहले करवाई हुई है, if you want I will send you that link of EndNote at the end, ठीक है। अब करते हैं बात टाइटल की।
यार आप यकीन माने रिसेंट पेपर्स के अंदर मैंने सारे के सारे टाइटल सिर्फ एब्स्ट्रैक्ट दिया है एआई को, बोला टाइटल बना दो, उसने टाइटल बनाया, मैंने कहा ये नहीं सही, मुझे पांच डिफरेंट टाइप्स के टाइटल बना दो, उसने पांच डिफरेंट टाइप के बना दिया। मैंने बोला नहीं कोई अट्रैक्टिव सा हो, आतंक मचाने वाला, उसने फिर एक टाइटल ऐसा बना के दिया, यकीन माने कि मैं खुद परेशान हो गया कि यार ऐसा तो इंसान बहुत देर लगाए ऐसा सोचने में, या मेरे जैसा इंसान। तो टाइटल के लिए आपको रूल्स पता होने जरूरी हैं, लेकिन AI can help you a lot in defining attractive titles. और आज की दुनिया में जितना अट्रैक्टिव टाइटल है उतनी ज्यादा रिसर्चर्स को साइटेशंस मिल रही हैं। And most of the researchers don't know कि AI can help you to define the titles. और ये इसका तो आपने फायदा उठाना है। अब मेरी एक बात याद रखें, हम कहते हैं ना कि रिसर्च में सारे बाबे बाबे बैठे हुए हैं, हमने अब एज ए जवान जवान चीजों का मजा उठाना है। कैसे? उनको नहीं पता एआई का, हमने एआई के भरमार करनी है and we will make things attractive कि लोग हमें सुने फिर, ठीक है। जारी बात है आहिस्ता आहिस्ता हमारा फिर रुझान लोगों में ज्यादा हो जाएगा एंड दोज पीपल जो रिटायर नहीं हो रहे खासतौर पे पाकिस्तान के अंदर, तो उनको थोड़ी सी फिर अकल आएगी, ठीक है। ऑन दी अदर साइड अगर आप उनके अंडर पीएचडी कर रहे हैं तो मैंने कुछ भी नहीं कहा, फॉरगेट इट, जो भी मैंने बोला है मैं आपकी जिंदगी खराब नहीं करना चाहता, so keep in mind that thing, right जी। समझ आ गई रिसर्च आर्टिकल्स की। अब मैंने आपको बात बोली है कि इंट्रोडक्शन पूरे का पूरा एआई लिख सकती है। मेरी बात गौर से सुनिएगा, मुझे पता है मैं बार बार गौर से कह रहा हूँ और शेयर कोई भी नहीं सुना रहा। तो यहाँ पे अगर टाइटल की बात की जाए, रिव्यू आर्टिकल में टाइटल है, फिर एब्स्ट्रैक्ट है, फिर ये जितनी चीजें आ रही है ना रिव्यू आर्टिकल में, ये सारी की सारी रिव्यू ऑफ लिटरेचर कहलाती है। पता है ना आपको रिव्यू ऑफ लिटरेचर क्या होता है? कि आपने पूरे के पूरा लिटरेचर जितना पढ़ा हुआ है ना ऑनलाइन, सभी को लेके उसको एनालाइज करके उसके मुताबिक चीजें लिखनी। And AI can write whole review article in one day if you know how to use that, एक दिन में। और यकीन माने, मैं पहले कहने लगा था दो घंटों में, मैंने कहा नहीं एग्जैजरेट नहीं करना, क्योंकि कई बंदे ऐसे हैं दो घंटे गाने सुनते रहते हैं बैठ के, सो वो क्या कहेंगे कि बनाई नहीं रिव्यू आर्टिकल। एक दिन में आप बना सकते हैं तीन हजार वर्ड्स का। और आज मैं आपको वो करके दिखाने वाला हूँ। एक टॉपिक हम चूज करेंगे और बिलीव में हम वो काम करने वाले हैं। ऑब्वियसली उसमें इंप्रूवमेंट के चांसेस हैं। मैं फर्स्ट ड्राफ्ट की बात कर रहा हूँ, मैं फाइनल ड्राफ्ट की बात नहीं कर रहा कि पब्लिशेबल होगा। And then you will see कि एआई अगर आप यूज करके एक रिव्यू आर्टिकल लिख सकते हैं तो वही रिव्यू ऑफ लिटरेचर तो इंट्रोडक्शन में जाता है ना, और वही रिव्यू ऑफ लिटरेचर तो आपको डिस्कशन में हेल्प करता है ना। सो इसका मतलब है कि आज के दौर में हर एक चीज स्पीड अप हो चुकी है। एक रिव्यू आर्टिकल अगर आप वैसे लिखें ना तो आपको कम से कम डेढ़ से दो माह लगे।
अगर मुझे जो पुराने टूल मेरे पास थे उससे मुझे आठ दिन दस दिन लगते थे एक रिव्यू आर्टिकल लिखने में, तो लेकिन अब जल्दी लिखा जाता है। ये स्पीड हमें नहीं सिर्फ पता, ये जर्नल्स को भी पता है। उन्होंने रिव्यू आर्टिकल एक्सेप्ट करना बहुत कम कर दिया इसी वजह से, ठीक है। लेकिन as a PhD student या एज ए मास्टर स्टूडेंट आपका एक चैप्टर होता है रिव्यू ऑफ लिटरेचर का, लिखें और फिर लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के साथ, ठीक है। अब अगर रिव्यू आर्टिकल्स आप लिख रहे हैं तो मोस्टली लोग कहते हैं पचास से ज्यादा रेफरेंस हो, पचास मिनिमम हो, ठीक है। लेकिन मैं आपको डिफरेंट ट्रिक्स बताने लगा हूँ, यू विल अंडरस्टैंड कि किस तरीके से हम रिव्यू आर्टिकल लिख सकते हैं। और एक और स्पीड अप काम के लिए आप पुराने लिखे हुए रिव्यू आर्टिकल्स उठाएंगे, उन्हीं से एक नया शफल अप करके बना सकते हैं। यार दुनिया में इतने जर्नल्स हैं, बे बेतहाशा जर्नल्स हैं ना दुनिया में। अगर एक पेपर किसी जर्नल में पब्लिश हुआ है, जरूरी तो नहीं है पूरी दुनिया को पता है कि वो पेपर वहां पे पड़ा हुआ है। हाँ डिजिटली पता होगा, बट पीपल डोंट नो कि कोई पेपर किसी ने लिखा है। आपने बस थोड़ी सी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन डालनी, बाकी पुरानी डाल के आप as soon as possible review article लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपने कमाल का काम करना है, so you need to spend more time, more than one day. मैं आपको कहता हूं कि आप सात दिन लगातार यूनिवर्सिटी से छुट्टी लेके बैठ जाए ना, तो एक रिव्यू आर्टिकल पे लगाएं, आपका एक चैप्टर थीसिस का रेडी, आपका एक पब्लिकेशन रेडी। अगर आपके पास ऑलरेडी रिजल्ट्स पड़े हैं, then you can write introduction and discussion in for example seven days और एट डेज इजीली, और हाई इंपैक्ट के आर्टिकल आप निकाल सकते हैं। और ये कोई ब्लफ नहीं है, यकीन माने मैंने लिख के सबमिट करवाए हुए हैं, and I know that this is possible. मैंने वही बात बताई है कि लिखा आप लेंगे लेकिन एक्सेप्टेंस रेट बहुत कम है इस वक्त। उसको कैसे बढ़ाना है, एमडीपीआई का पता होगा आपको, जो लोग हैं जिनमें पेपर लिखते हैं वो ऐसे पेपर सुकून से पकड़ी जा रहे हैं क्योंकि उन, उनकी फ़ी देनी पड़ती है कोई तकरीबन उन्नीस सौ फ्रैंक समथिंग लाइक दैट, वो तकरीबन पाकिस्तानी पाँच लाख के करीब है। तो अगर आप कहीं फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में किसी के साथ आपका लिंक है, मैंने इसी वजह से बोला था आज सुबह कि आप लिंक बनाएं, उनके पास होती है फंडिंग, आप पेपर लिखें उनको भेजें, वो उनके प्रोफेसर अपना नाम डाल के फंडिंग उनकी होती है, they will publish that. So this is happening in research world, right? Okay, ये तो हो गया हमारे पास कि हमने एआई टूल्स को यूज करके ये सारा काम करना है, राइट जी। हम यहाँ पे अब एआई टूल्स की तरफ मूव करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी मोटिवेशन आपको मैं दूंगा। अगर किसी को आज एआई का पता चला है, डोंट वरी, दुनिया में काफी लोग हैं जिनको बहुत लेट पता चलना है। ये 2023 एआई का साल मैं कहूंगा, और अगर आप इस दौर में एआई को यूज करना सीख जाते हैं, बनाना नहीं मैं कह रहा, वो बनाने वाले कोडर्स और हैं, यूज करना सीख जाते हैं, देन दैट्स इनफ, ठीक है। Okay, now we will go to another part of the lecture.